हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर कुछ जरूरी अपडेट आई है। रैपिड पीसीआर टेस्ट को लेकर बड़ी अपडेट आई है। इसके अलावा दोस्तों, जो लोग इंडिया से सऊदी अरब जा रहे हैं वाया दुबई होकर, कुछ होशियार चंद जो हैं जो दो दिन रुककर ही सऊदी अरब जा रहे हैं, तो उनके लिए भी बड़ी अपडेट आई है। और साथ में दोस्तों, सऊदी अरब अब नागरिकता देने जा रहा है कई सारे लोगों को, उसके बारे में भी अपडेट है। लेकिन उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी अपील है, अगर आप फ्लाइट और ट्रेवल्स की खबरों से लगातार जुड़े रहना चाहते हैं तो अभी आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं, जिससे मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो पहली अपडेट दोस्तों रैपिड पीसीआर टेस्ट को लेकर है। रैपिड पीसीआर टेस्ट अभी उन लोगों को जरूरत होती है जो लोग इंडिया से यूएई के लिए यानी दुबई के लिए ट्रेवल करते हैं, उन सभी लोगों को रैपिड पीसीआर टेस्ट की जरूरत होती है जो इंडिया के एयरपोर्ट पर छह घंटे के अंदर करानी होती है। ये अनिवार्य शर्त इंडिया के साथ साथ पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका के नागरिकों पर भी लागू है, क्योंकि यूएई ने जब फ्लाइट ओपन की थी उसके बाद ये शर्त बना दी गई थी कि बिना रैपिड पीसीआर टेस्ट के कोई यूएई के लिए ट्रेवल नहीं कर पाएगा। तो अब इस बारे में दोस्तों अपडेट आई है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स से, यानी विदेश मंत्रालय से, कि विदेश मंत्रालय इस बारे में यूएई के अथॉरिटी के साथ में, यूएई के गवर्नमेंट के साथ में बातचीत कर रहा है कि इस अनिवार्यता को अब समाप्त कर दिया जाए, क्योंकि जब लोग ट्रेवल कर रहे हैं, ट्रेवल करने से 48 घंटे के अंदर का पीसीआर टेस्ट सबमिट कर रहे हैं, उसको दे रहे हैं, फिर रैपिड पीसीआर टेस्ट की जरूरत नहीं है, क्योंकि अभी कोविड नाइन्टीन काल के बाद धीरे धीरे सुधार हो रहा है और लोगों की हाल, आ, माली हालत जो है, जो आर्थिक स्थिति है, वो भी बहुत बेहतर नहीं है। और रैपिड पीसीआर टेस्ट का जो चार्ज है एयरपोर्ट पर, वो कहीं पर पच्चीस सौ लिया जा रहा है, कहीं पर तीन हज़ार, कहीं पर चार हज़ार, ऐसे करके अलग अलग एयरपोर्ट पर अलग अलग तरह के चार्ज लिए जा रहे हैं इंडिया के एयरपोर्ट पर। तो इस बारे में अब विदेश मंत्रालय की तरफ से अपडेट दी गई है कि विदेश मंत्रालय यूएई अथॉरिटी के साथ में, यूएई गवर्नमेंट के साथ में बातचीत कर रहा है इस अनिवार्यता को समाप्त करने के लिए। रैपिड पीसीआर टेस्ट पर शुरू से ही सवालिया निशान उठते रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि इंडिया से दुबई के लिए फ्लाइट जो है तीन घंटे चार घंटे की है, जबकि उनको एयरपोर्ट पर छः घंटे आठ घंटे पहले पहुंचना पड़ रहा है रैपिड पीसीआर टेस्ट की वजह से। जबकि कुछ लोगों ने इसे कहा है कि ये एक प्रकार की लूट है, यानी रैपिड पीसीआर टेस्ट की जो अनिवार्यता है वो एक प्रकार की लूट है, क्योंकि ये समझ से परे है कि कहीं पच्चीस सौ देना पड़ रहा है, कहीं पर तीन हज़ार, कहीं पर चार हज़ार, तो ये चीज़ें अब बंद होनी चाहिए। तो अब दोस्तों ये अपडेट आ चुकी है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसके बारे में गंभीर है, यूएई के साथ में बातचीत कर रही है कि रैपिड पीसीआर टेस्ट की अनिवार्यता को अब समाप्त कर दिया जाए। बहरहाल यूएई कितने हद तक इस बात को मानेगा या नहीं मानेगा, ये यूएई गवर्नमेंट के ऊपर निर्भर करता है। अगली update India to Saudi Arab via Dubai को लेकर है। तो लोग अभी इंडिया से सऊदी अरब जा रहे हैं वाया दुबई होकर, आसानी के साथ में जा रहे हैं, आसानी के साथ में ट्रेवल कर रहे हैं, लेकिन बीच बीच में कुछ लोग गलतियां करते हैं जिसका परिणाम, जिसका नतीजा सबको भुगतना पड़ता है। तो बीच में ऐसी रिपोर्टें आई, ऐसी खबरें आई कि लोग दुबई में दो दिन रुककर ही सऊदी अरब के लिए ट्रेवल कर रहे हैं और उन लोगों ने हल्ला मचाना शुरू कर दिया, चिल्लाना शुरू कर दिया कि अरे दुबई में तो चौदह दिन रुकना ही नहीं है, दुबई में चौदह दिन स्टे करना ही नहीं है, मात्र दो दिन रुकिए, उसके बाद आप सऊदी अरब चले जाइए दुबई से। तो इसके बाद दोस्तों अब सऊदी काफ़ी सतर्क हो गया है और अब ऐसे लोगों को सऊदी अरब में एंट्री नहीं दी जा रही है, बॉर्डर पर बसों को रोका जा रहा है, बसों को वापस किया जा रहा है। तो ऐसी गलती दोस्तों आप ना करें कि किसी तरीके की मुसीबत में आप पड़े। सऊदी का कानून तो आप जानते ही हैं, सऊदी अगर आपको पकड़ना चाहे, सऊदी हुकूमत अगर आपको पता लगाना चाहे कि कौन लोग दो दिन रुक कर आए, कौन लोग चौदह दिन रुक कर आए, तो वो बिल्कुल भी समय नहीं गंवाएगी। जब चाहेगी तब आपको पकड़ लेगी, जब चाहेगी तब पता लगा लेगी, आपको पाताल से भी ढूंढ निकालेगी। आप सऊदी को हल्के में ना लीजिए कि आपने बहुत बड़ा तीर मार दिया है, बहुत बड़े तीस मार खां हो गए कि मात्र दो दिन रुके और सऊदी अरब आ गए और आपने बाकायदा प्रचार प्रसार और चिल्लाना शुरू कर दिया कि अरे दुबई में तो चौदह दिन रुकना नहीं है, हम दो दिन रुक कर चले आए हैं। तो इस तरीके की गलती दोस्तों ना करें जिसकी वजह से सबको नुकसान उठाना पड़े, क्योंकि सऊदी जानते ही आप किस तरीके से अभी फ्लाइटें बंद चल रही है, इंडिया से वाया होकर ही आप ट्रेवल कर, कर रहे हैं और ऐसा ना हो कि कहीं वो भी फ्लाइटें बंद हो, बॉर्डर क्लोज हो। तो इस तरीके की गलती ना करें जिसका नुकसान सबको उठाना पड़े, क्योंकि सऊदी हुकूमत दोस्तों इस बारे में काफ़ी कार्रवाइयाँ भी कर रही हैं। आपने बीच बीच पे खबरें पढ़ी है, कहीं एक हफ्ते में पंद्रह हज़ार लोग पकड़े गए हैं, कहीं बीस हज़ार लोग पकड़े गए हैं। वो सिर्फ और सिर्फ बॉर्डर का जो कानून है, जो सीमा का जो कानून है, उसके उल्लंघन में ही पकड़े गए हैं। गलत तरीके से एंट्री है किसी की, किसी का और है, तो इस तरीके से लोग पकड़े भी गए हैं। तो ऐसी गलती दोस्तों ना करें, लीगल तरीके से सऊदी अरब जाए, जो भी प्रोसेस है, जो सही तरीका है, जो ऑफिशियल तरीका है, उसी तरीके से आप सऊदी अरब जाएं। इंडिया से आप दुबई जाएं, दुबई में चौदह दिन स्टे करें, उसके बाद ही आप सऊदी अरब ट्रेवल करें, जिससे आप सुरक्षित रहें, सेफ रहें, आपको भविष्य में कोई नुकसान ना उठाना पड़े। अगली अपडेट भी दोस्तों सऊदी अरब को लेकर ही है। तो सऊदी अरब की तरफ से बहुत बड़ी अपडेट आई है। सऊदी अरब ने अब लोगों को नागरिकता यानी सिटीजनशिप भी देने का फैसला किया, यानी अब लोग सऊदी के नागरिक भी बन सकेंगे। लेकिन ये सबके लिए नहीं होगा, कुछ खास तरह के लोगों के लिए होगा, जैसे वैज्ञानिक, डॉक्टर्स, तकनीकी विशेषज्ञ, खेल जगत से जुड़ी हुई हस्तियां या इसके अलावा कुछ और क्षेत्रों से जुड़े हुए लोगों को सिटीजनशिप यानी नागरिकता दी जाएगी, वो सऊदी अरब के नागरिक बन सकते हैं। तो ये दोस्तों आज की कुछ अपडेट थी। आगे कोई और जानकारी होगी तो वो आप तक इसी चैनल के माध्यम से पहुंचाई जाएगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।